Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं cyber guard powered by NeatRoots। और आज के इस वीडियो के अंदर हम अपने नेटवर्किंग कोर्स को ही कंटिन्यू करने वाले हैं और इस वीडियो के अंदर हम subnetting के बारे में जानने वाले हैं। So without making any delay let's continue. So basically subnetting का मतलब क्या है, जैसे कि आपका जो नेटवर्क है उसके अंदर भी जो नेटवर्क होते हैं उसको हम subnetting बोलते हैं। जैसे लाइक यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल से समझा देता हूँ। जैसे कि मान लो कि दो लोग हैं और उन लोगों को कैब बुक करके एक ही जगह पर जाना है, तो वहाँ पर वो लोग क्या करेंगे, अलग अलग कैब अगर वो लोग बुक करते हैं तो उनको वहाँ पर बहुत ज़्यादा पैसे पे करने पड़ेंगे। और वहीं पर अगर वो दोनों एक ही कैब बुक करके वहाँ से जाते हैं तो वहाँ पर क्या होगा कि वो लोग पैसे स्प्लिट कर सकते हैं, जिससे कि दोनों को कम खर्चा पड़ सकता है और दोनों को आसानी हो सकती है। और वहां पर आपको subnetting के मदद से नेटवर्किंग करनी है और अपने कम्युनिकेशन को बिल्ड करना है, तो ये बहुत ही इफेक्टिव होता है और बहुत ही ईजी होता है। और यहाँ पर आप इसका डेफिनेशन भी देख सकते हैं, a subnet is a network inside a network. और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये बहुत ही इफेक्टिव होता है और इससे काम और भी ईजी हो जाता है। Through subnetting network traffic can travel a shorter distance without passing through unnecessary routers to reach its destination. मतलब क्या है कि आप जो डेटा शेयर करते हैं वहां पर अगर आप subnetting यूज करते हैं तो उससे क्या होता है कि बहुत सारे जगहों का इन्फॉर्मेशन एक जगह पर कंबाइन होकर के एक ही वायर से या फिर मान लो एक ही राउटर से जो रिसीवर है उसके पास पहुंच सकता है। लेकिन वहीं पर अगर वो बहुत सारे राउटर से पास होकर के जाता है तो उसमें क्या होता है कि उसमें टाइम भी लग सकता है और वहां पर कॉलिजन भी हो सकता है और वो चीजें उतनी इफिशियंट भी नहीं हो सकती हैं। इसीलिए हम यहाँ पर subnetting को यूज करते हैं। तो अभी हम जानते हैं कि आखिर हम subnetting को यूज क्यों करते हैं। Uses of subnetting, it helps in organizing the network in an efficient way which helps in expanding the technology for large firms and companies. तो यहाँ पर subnetting की मदद से हम क्या कर सकते हैं कि जो हमारा ऑर्गेनाइजेशन है या फिर हम जो कंपनीज बिल्ड कर रहे हैं या फिर जो हम बिजनेस बढ़ा रहे हैं उसको भी एक्सपांड कर सकते हैं। और जो हमारा सेकंड पॉइंट है यहाँ पर क्या है कि ये क्या करता है कि ट्रैफिक को मेंटेन करता है और बहुत ज्यादा मेसीनेस नहीं रखता है। इससे क्या होता है कि आप अगर कोई दो नेटवर्क या फिर दो राउटर्स को कंबाइन करके एक राउटर बना देते हैं तो वहां पर जो हमारा मेंटेनेंस होता है वो अच्छे से हो पाता है और जो उसकी एफिशिएंसी होती है वो भी इंक्रीज हो जाती है। और उसके बाद हमारा जो अगला यूज है इसमें subnetting क्या करता है कि ये डोमेन्स को डिवाइड कर देता है, उनके ब्रॉडकास्टिंग और बाकी सारी चीजों के लिए जो यूजेस होते हैं जितने भी डोमेन्स उनको ये सेपरेट कर देता है, जिससे क्या होता है कि हमारा जो नेटवर्क परफॉर्मेंस है वो इंक्रीज हो जाता है। और हमारा जो लास्ट यूज है उसमें क्या है कि ये नेटवर्क सिक्योरिटी को इंक्रीज करता है। तो अभी हम जानने वाले कि आखिर subnetting वर्क कैसे करता है। तो सबसे पहले मैं आपको ये डायग्राम दिखा दूं। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आईपी एड्रेस के अंदर आपको डिवाइड करके दिखाया था कि क्लास ए के अंदर कितने नेटवर्क आईडीज आती हैं और उसी तरह से क्लास बी के अंदर हमारे पास दो नेटवर्क आईडी और दो होस्ट आईडी थी और क्लास सी के अंदर हमारे पास तीन नेटवर्क आईडी है और एक होस्ट आईडी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप क्लास ए को लेते हैं तो यहाँ पर अगर आप इसको डिवाइड करते हैं subnetting के अंदर तो आपको जो तीन होस्ट आईडी है उसको यूज करके इसके subnetting को डिवाइड करना पड़ता है।
और वहीं पर अगर आप क्लास बी को लेते हैं तो यहाँ पर हमारे पास आते हैं दो होस्ट आईडी और इसकी हेल्प से ही हमें subnetting को डिवाइड करना पड़ता है। और उसके बाद आता है हमारा क्लास सी, जहाँ पर हमारे पास सिर्फ एक होस्ट आईडी आता है। और मैंने आपको बताया कि हमारे पास जो ऑक्टेट्स हैं उन सभी ऑक्टेट्स के अंदर एट बिट्स है और इसी की वजह से हमें यहाँ पर एक होस्ट आईडी जो हमारा लास्ट वाला है उसी को यूज करके ही यहाँ पर subnetting को डिवाइड करना पड़ता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंपली इस डायग्राम के अंदर हमारे पास एक आईपी एड्रेस है और हमने यहाँ पर क्या किया है कि इसको दो सबनेट्स में डिवाइड कर दिया है। एक तरफ है हमारे पास सबनेट वन और दूसरी तरफ है हमारे पास सबनेट टू। तो इसको हम देखते हैं कि आखिर इसको हम चेंज कैसे करते हैं। तो बेसिकली 193 जो कि हमारा क्लास सी का आईपी एड्रेस है, तो यहाँ पर क्या होगा कि हमारे पास तीन नेटवर्क आईडी होंगे और एक होस्ट आईडी होगा। तो हमारे पास जो 193.1.2 है वो है हमारा नेटवर्क आईडी, तो इसको हम नहीं चेंज कर सकते हैं, इसको हम subnetting में डिवाइड नहीं कर सकते हैं। और लास्ट वाला जो है वो है हमारा होस्ट आईडी, तो इसको हम चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जैसे कि मैंने आपको बोला था कि यहाँ पर हमारे पास एट कैरेक्टर्स आते हैं, तो हमने यहाँ पर क्या किया है, इसको एट कैरेक्टर्स में डिवाइड कर दिया है जो हमारा लास्ट वाला होस्ट आईडी है। तो यहाँ पर फर्स्ट में हमने क्या किया है, यहाँ पर हमने जीरो जीरो ऐड कर दिया है और जो हमारा लास्ट वाला है तो यहाँ पर हमने क्या किया है, होस्ट आईडी को पहले यहाँ पर हमने सबनेट वन के अंदर तो जीरो यूज किया, तो हम यहाँ पर सबनेट टू के अंदर क्या कर सकते हैं कि यहाँ पर हम वन को यूज कर सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर बाइनरी फॉर्म ही यूज करते हैं, तो जीरो वन जीरो वन यही सब हम यूज करेंगे यहाँ पर। इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर पहले सबनेट वन के अंदर जीरो यूज करेंगे और सबनेट टू के अंदर वन यूज करेंगे और फिर हम इसको डिवाइड करके देखेंगे कि आखिर हमारा जो रेंज है वो कहाँ से कहाँ तक आता है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ पर जीरो यूज करते हैं तो हमारे पास बचता कितना है, हमारे पास बचता है सेवन, क्योंकि ये आठ कैरेक्टर है और जो हमारा फर्स्ट वाला है उसको तो हमने ऑक्यूपाई कर लिया है जीरो को यूज करके, तो हमारा जो सेवन बचता है तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, या तो हम जीरो ऐड कर सकते हैं या फिर हम वन ऐड कर सकते हैं। तो वही हमने यहाँ पर किया है, हमने यहाँ पर पहले जीरो ऐड किया है, फिर यहाँ पर हमने वन ऐड किया है। तो इससे क्या होगा कि हमारा जो रेंज है वो जीरो से स्टार्ट होगा और फिर वन तक आएगा। और इसी तरह से सबनेट टू के अंदर हमने क्या किया है, हमने यहाँ पर जो फर्स्ट कैरेक्टर है वहाँ पर वन को यूज कर लिया है, तो यहाँ पर हमारे जो सेवन कैरेक्टर्स बाकी बचते हैं वहाँ पर क्या होगा कि हम यहाँ पर भी जीरो ही यूज कर पाएंगे और वन ही यूज कर पाएंगे। तो हमने क्या किया है, पहले जीरो को यूज किया है और उसके बाद हमने क्या किया है, यहाँ पर वन को यूज किया है। तो अभी हम देखते हैं कि आखिर हम इसको डिवाइड कैसे करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो सबनेट आईडी है वो है one ninety three dot one dot two dot zero. और अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो हमने जो पहला कैरेक्टर है लास्ट वाले होस्ट आईडी को, आपको क्या करना है, ये तीन ऑक्टेट्स को भूल जाना है, जो हमारा लास्ट वाला है उसी को देखना है। हम यहाँ पर जो फर्स्ट वाला है उसको यूज करते हैं। इसको क्यों यूज करते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर इसी की मदद से डिफाइन कर सकते हैं कि ये कौन से क्लास का है, और जब हमें क्लास पता चल जाता है तो उसके बाद ही हम होस्ट में चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें पता चल चुका है क्लास सी का है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर पहले इसको जीरो हम चेंज कर चुके हैं, बाकी जो बचता है हमारा सेवन, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर टू का पावर सेवन करेंगे तो हमारा जो टोटल आएगा वो आएगा हमारा वन ट्वेंटी जिसमें से हमारा जो सबनेट आईडी है वो पहले आ जाता है। तो हम क्या करेंगे, पहले सबनेट आईडी को रिमूव कर देंगे और उसके बाद हमारा जो डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट आईडी है उसको भी हम यहाँ पर माइनस कर देते हैं। तो अगर हम इन दोनों को माइनस करते हैं तो 128 से अगर हम 2 को माइनस कर दें तो हमारे पास बचता है 126। तो मतलब हमारे पास टोटल होस्ट आईडी कितने बचते हैं, 126। और इसका जो सबनेट मास्क होगा वो होगा हमारा 255.255.255.128। तो आई थिंक अभी आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर हम subnetting को डिवाइड कैसे करते हैं और इसको कैसे हम बना सकते हैं। तो अभी हम मूव करते हैं अपने सबनेट 2 के ऊपर। हमने सबनेट 1 को सॉल्व कर लिया है कि आखिर हमारा कैसे 126 आया है। तो अभी हम सबनेट 2 को देखने वाले हैं कि कैसे हम इसको डिवाइड कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर हम सबनेट 1 के अंदर डिवाइड कर रहे थे, हमारे पास सबनेट आईडी और डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट आईडी मिल रही थी, तो इन दोनों को हम माइनस कर रहे थे हमारे टोटल नंबर से। यहाँ पर भी वही है, हमारे पास जो लास्ट का 7 कैरेक्टर बचा है उसी को हम यूज करके यहाँ पर डिवाइड करेंगे। तो यहाँ भी हमारे पास 126 आईडी ही आती है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको अगर आप सबनेट मास्क में चेंज करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास आता है 255.255.255.128। और यहाँ पर subnetting को डिवाइड करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है कि आप एक तरफ 1 मान सकते हैं और दूसरी तरफ 0 मान सकते हैं, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया। लेकिन क्या हो कि अगर आपको इसी चीज को 4 सबनेट्स में डिवाइड करना हो तो वहां पर आप क्या कर सकते हैं, आप सिंपली वहां पर 0 0 यूज कर सकते हैं, 0 1 यूज कर सकते हैं, 1 0 यूज कर सकते हैं और उसके बाद 1 1 यूज कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पर एक कैरेक्टर यूज किया है, वहां पर आप दो कैरेक्टर यूज कर सकते हैं। और इस तरह से मान लो कि हमें इसी आईपी एड्रेस को 8 सबनेट्स के अंदर चेंज करना है, तो वहां पर हम क्या कर सकते हैं, हम सिंपली वहां पर 3 कैरेक्टर्स को यूज कर सकते हैं। जस्ट लाइक यहाँ पर हम 0 यूज कर रहे थे और 4 के अंदर हम 0 0 यूज कर रहे थे। और इसी तरह से जब हम यहाँ पर 8 सबनेट्स में डिवाइड करेंगे तो इससे क्या होगा कि हम यहाँ पर 3 कैरेक्टर्स को यूज कर रहे होंगे। जैसे कि यहाँ पर हम 0 0 0 1 1 1 और उसके बाद 1 0 1 1 1 0 1 0 यूज कर सकते हैं। और उसके बाद फिर हम इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को देख लेते हैं, क्योंकि हमें पता चल चुका है कि आखिर subnetting काम कैसे करती है। तो यहाँ पर सबसे पहले है कि ये सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, जो कि हमारा पहला एडवांटेज है। और उसके बाद क्या है कि ये हमारे बिजनेस को फैलाने में भी यूज होता है, कंपनीज को बढ़ाने में भी यूज होता है, और ये बहुत सारी जगहों पर हमारे जो बिजनेस है या फिर मान लो जो वेबसाइट्स हैं उनको भी इंक्रीज करने में, उनके भी सबनेट, सब मास्क, सब डीएनएस को इंक्रीज करने में यूज होती है। और वहीं पर अगर हम बात करें इसके डिसएडवांटेज के, तो ये थोड़ा कॉस्टली होता है, क्योंकि यहाँ पर हम क्या करते हैं, राउटर, स्विचेस, हब्स, ब्रिजेस का यूज करते हैं। और जो दूसरा डिसएडवांटेज है वहाँ पर क्या है कि अगर आप सिंगल नेटवर्क यूज करते हैं तो वहाँ पर आपका सिर्फ दो आईपी एड्रेस ही वेस्ट होगा, एक जो सबनेट आईडी होगा और उसके बाद जो हमारा ब्रॉडकास्ट आईडी होगा। तो वहाँ पर क्या होता है कि सिर्फ दो आईपी एड्रेसेस ही वेस्ट होते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आप subnetting यूज करते हैं तो हर एक सबनेट्स के ऊपर हमारा दो आईपी एड्रेस वेस्ट होता है। सो गाइस आई थिंक अभी आपको समझ में आ गया होगा कि subnetting क्या होती है, subnetting का यूजेस क्या है, इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या है। तो अभी हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you and happy networking.